नमस्कार, टीवी सत्ताईस देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिनकर आनंद। और अब बात करेंगे उत्तर प्रदेश की। बड़ी खबर लखनऊ से निकलकर सामने आ रही है, जहां उत्तर प्रदेश सरकार का मिशन रोजगार लगातार जारी है। आज नियुक्ति पत्र वितरित करेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। चयनित अभ्यर्थियों को आज नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा, जिसमें सत्रह सौ बिरासी पदों के चयनित अभ्यर्थियों को आज मुख्यमंत्री नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। तो बड़ी जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं, जहां एक तरफ लगातार यूपी सरकार का मिशन रोजगार जारी है, इसी कड़ी में आज चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा। आपको बता दें, प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सत्रह सौ बिरासी पदों के चयनित अभ्यर्थियों को पत्र सौंपेंगे। इसके साथ ही आपको बता दें कि इन सभी युवाओं को लगातार चयनित अभ्यर्थियों को सीएम योगी आदित्यनाथ द्वारा नियुक्ति पत्र वितरित किया जाता है। आपको बता दें कि लगातार सीएम योगी और उत्तर प्रदेश की सरकार मिशन रोजगार को लेकर सजग है। अलग अलग माध्यम से रोजगार उपलब्ध कराए जाते हैं। खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अमरेंद्र प्रताप सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं। अमरेंद्र, क्या कुछ जानकारी है? आज नियुक्ति पत्र वितरण समारोह है जिसमें सीएम योगी शिरकत करने वाले हैं।
हाँ बिल्कुल, देखिए प्रातः ग्यारह बजे, सुबह ग्यारह बजे राजधानी लखनऊ के मुख्यमंत्री कार्यालय, जिसे लोक भवन कहते हैं, उसमें ये कार्यक्रम हो रहा है और इस कार्यक्रम में <clears throat> मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्वयं उपस्थित रहेंगे और खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने हाथों से सत्रह सौ बयासी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटेंगे।
जी
ये सभी अभ्यर्थी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग और विद्युत सेवा आयोग के द्वारा चयनित किए गए हैं। ये अभ्यर्थी जो कि विद्युत सेवा आयोग और अधीनस्थ सेवा आयोग द्वारा चयनित किए गए हैं, ये सब आज नियुक्ति पत्र प्राप्त करने के बाद अगले तीन दिनों में जाकर के जहां इनका कार्यस्थल है वहां पर ज्वाइन करेंगे और इसके बाद ये अपना कार्य सुचारू रूप से करना शुरू कर देंगे।
जी
तो उत्तर प्रदेश सरकार के मिशन रोजगार के तहत आज सत्रह सौ बयासी लोगों को नियुक्ति पत्र मिलेगा, सत्रह सौ बयासी लोगों को रोजगार मिलेगा और ये काम मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद अपने हाथों से करने वाले हैं। जी
जी बिल्कुल अमरेंद्र, कल भी देखा गया है कि जब छात्रों की तरफ से परीक्षा पेपर लीक को लेकर जब सवाल उठाए गए तो परीक्षा पेपर को भी कैंसिल किया गया और कार्रवाई करने के भी निर्देश दिए गए हैं। यानी कुल मिलाकर चुनाव से पहले मिशन रोजगार पर लगातार उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा काम किया जा रहा है।
बिल्कुल, देखिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उनका एक ही कहना है कि जीरो टॉलरेंस सरकार है ये, हम किसी भी चीज को टॉलरेट नहीं करेंगे। उनको जब जानकारी मिली कि उत्तर प्रदेश में जो पुलिस भर्ती परीक्षा हुई है, उस पुलिस भर्ती परीक्षा में दूसरी पाली का जो पेपर है उसके लीक होने की खबर आई और उसके बाद अभ्यर्थियों ने आकर के राजधानी लखनऊ के धरना स्थल इको गार्डन पर धरना दिया और मांग की कि इस परीक्षा को रद्द किया जाए, क्योंकि परीक्षा में पेपर लीक होने के कारण ढेर सारे ऐसे लोगों के परीक्षा पास करने की उम्मीद बन गई है, जो कि इसके योग्य नहीं थे।
जी
तो ऐसे में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तथ्यों के मद्देनजर जांच करा करके और परीक्षा को रद्द कर दिया। युवाओं के हित में परीक्षा को रद्द करने के बाद साथ ही उन्होंने ये भी घोषणा कर दी कि छह माह बाद परीक्षा को पूरी शुचिता से और पारदर्शिता से पुनः कराया जाएगा और परीक्षार्थियों से कोई शुल्क नहीं वसूला जाएगा।
जी
तो ऐसे में कहा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जीरो टॉलरेंस की अपनी पॉलिसी पे लगातार काम कर रहे हैं। जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद अमरेंद्र हमारे साथ जुड़ने के लिए और ज्यादा जानकारी देने के लिए। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में शनिवार की रात एक बड़ा हादसा हो गया, जिसमें सी एम योगी आदित्यनाथ के फ्लैट कुत्ते को बचाने के चक्कर में हादसे का शिकार हो गए। लखनऊ के अर्जुनगंज इलाके में हुए इस हादसे में पांच पुलिस वाले सहित ग्यारह लोग घायल हो गए। काफिले की गाड़ियां आपस में टकरा गई और फिर एक डी सी एम को टक्कर मार दी। जिस वक्त हादसा हुआ उस वक्त मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी काफिले में शामिल थे। घटना की सूचना के बाद हड़कंप मच गया। घायल पुलिसकर्मियों को लोहिया अस्पताल भेजा गया। कई लोगों को ट्रामा सेंटर में भी भर्ती कराया गया है। एयरपोर्ट से सी एम योगी को लेकर मुख्यमंत्री आवास जा रहा था। यह पूरा काफिला प्रमुख सचिव गृह संजय प्रसाद, डी जी पी प्रशांत किशोर समेत पुलिस और प्रशासन के तमाम आला अफसर सिविल अस्पताल पहुंच गए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का काफिला सुरक्षित गाड़ियों के साथ रवाना हो गया। जे सी पी उपेंद्र कुमार अग्रवाल ने बताया कि अर्जुनगंज के मरी माता मंदिर के पास सड़क हादसा हुआ। सिक्योरिटी के लिए जिला पुलिस की गाड़ियां आगे चलती है, उसी से डेमो कार में हादसा हुआ। सड़क पर अचानक कुत्ता आने की वजह से नियंत्रण बिगड़ गया था। घायलों को विभिन्न हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। मुख्यमंत्री की फ्लीट थी, लेकिन सड़क हादसे से फ्लीट का कोई मतलब नहीं होता। तो लखनऊ की यह खबर है जहां हादसे में पांच पुलिसकर्मी घायल हो गए। आपको बता दें कि अचानक कुत्ता आने से यह पूरा एक्सीडेंट हुआ है।
आप शहीद पथ से आते हैं तो इमाम से उतर के अर्जुनगंज की तरफ मुड़ते हैं और आगे वही माता का मंदिर पड़ता है। उस बीच जो है थोड़ी देर मंदिर के पहले ही है और जो घटनाक्रम इस प्रकार है कि जो माननीय मुख्यमंत्री जी की फ्लीट चलती है तो उसकी सिक्योरिटी के लिए जिला पुलिस के आगे गाड़ियाँ चलती है, इंटरसेप्टर और एंटी डेमो की गाड़ियाँ भी चलती हैं, वो आगे रास्ता क्लियर कराती है। तो संभवतः बताया जा रहा है, स्थानीय पूछताछ से समझ में आया कि वहाँ सड़क पर कोई कुत्ता है जो अचानक से रास्ते पे आया है या उसकी बॉडी पहले से पड़ी थी, यह भी क्लियर नहीं है। इंटरसेप्टर गाड़ी उसको क्रॉस करती है, इंटरसेप्टर द्वारा पीछे की गाड़ियों को भी बताया जाता है, बट इंटरसेप्टर के जस्ट पीछे एंटी डेमो की गाड़ी थी जो सुमो गाड़ी है, ये उस उसके ऊपर चढ़ जाती है। उसका एक टायर जो है उसके ऊपर आता है, जिसके कारण गाड़ी बैलेंस हो जाती है, हो जाती है और सड़क के दाहिनी ओर मुड़ करके वहाँ पर भी दो गाड़ियाँ और पब्लिक के जो लोग थे उनके चपेट उनको चपेट में ले लेती है।
तो लखनऊ की खबर बता रहे हैं, जहां सीएम योगी के काफिले में दुर्घटना देखी गई। आपको बता दें कि कुत्ते के आ जाने की वजह से पूरा काफिला तितर बितर हो गया और इस दौरान हादसे में पांच पुलिसकर्मी समेत ग्यारह लोग घायल हुए हैं। आपको बता दें सीएम योगी आदित्यनाथ एयरपोर्ट से उतरने के बाद अपने आवास जा रहे थे। इस दौरान अचानक से फ्लाइट के बीच में कुत्ता आ गया और इस वजह से यह पूरी दुर्घटना हुई है, जिसमें पांच पुलिसकर्मी और वहीं ग्यारह लोग घायल हो चुके हैं। आपको बता दें कि इसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने तुरंत सभी को अलग अलग अस्पतालों में भर्ती कराया और साथ ही बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ वहां से सुरक्षित अपने आवास पहुंचे, लेकिन अचानक कुत्ता आने से यह पूरा एंटी डेमो कार टकराई और जिसके बाद हादसे में पांच पुलिसकर्मी समेत ग्यारह लोग घायल हो गए हैं। तो लखनऊ की यह खबर है, जब अचानक कुत्ता आने से यह पूरा हादसा हो गया। आपको बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ लखनऊ एयरपोर्ट से अपने आवास जा रहे थे। खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अमरेंद्र प्रताप सिंह हमारे साथ जुड़ गए। अमरेंद्र, क्या कुछ पूरी जानकारी है सीएम योगी योगी आदित्यनाथ के काफिले में ये दुर्घटना कैसे हुई?
देखिए, जैसा कि जानकारी दी जा रही है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कल दिल्ली थे। दिल्ली से लौटने के बाद एयरपोर्ट से जब उनकी फ्लीट जो है वो सीएम आवास के लिए वापस आ रही थी, तब anti demo car anti demo car जो है आगे आगे सीएम की फ्लीट की चलती है, ये एंटी डेमो कार जो है इससे यह हादसा हुआ है।
जी
जैसा कि joint commissioner of police Lucknow Upendra Kumar Agarwal के द्वारा बताया गया कि अर्जुनगंज के मरी माता मंदिर के पास में यह सड़क हादसा हुआ है।
जी
अर्जुनगंज जब एयरपोर्ट से चलकर शहीद पथ से अहमा मऊ के पास से फ्लीट उतरती है या अहमा मऊ के पास से रास्ता मुख्यमंत्री आवास के लिए आता है, तो पहली जगह जो पड़ती है वो सरसवा और अर्जुनगंज पड़ता है।
जी
तो अर्जुनगंज में मरी माता का मंदिर यानी एक पुल बना हुआ है और उस पुल के ऊपर दाहिने हाथ पर पुल के ऊपर ही सड़क के किनारे ये मरी माता का मंदिर है। बड़ी मान्यता है इन मरी माता की। यहाँ पर जो भी लोग अपनी कामना लेकर आते हैं वो घंटियां चढ़ाते हैं और लोगों के द्वारा ढेर सारी घंटियां चढ़ाने के कारण यहाँ पर लाखों की संख्या में घंटियां साल में दो साल में आ जाती हैं और उसमें हजारों की संख्या में घंटियां यहाँ पर सड़क के किनारे बंधी रहती हैं।
जी
यानी घंटियों का एक अंबार जो है मरी माता मंदिर यानी सड़क के किनारे बिल्कुल रोड के किनारे दाहिने हाथ पर ये मरी माता की मूर्ति स्थापित है और उस मूर्ति के आसपास चारों तरफ घंटियों का अंबार लगा रहता है। उसी मरी माता मंदिर के पास में यह हादसा हुआ है।
जी
सिक्योरिटी के लिए जिला पुलिस की गाड़ियां आगे आगे चलती हैं और जिला पुलिस की गाड़ियों में ही डेमो कार होती है और डेमो कार से हादसा हुआ है। सड़क पर अचानक कुत्ता आने से डेमो कार से कुत्ता बचाने के कि कुत्ते का एक्सीडेंट ना हो, कुत्ते की मौत ना हो, यह हादसा हुआ और कुत्ता आने से गाड़ी का बैलेंस बिगड़ गया, जिसके कारण यह हादसा हुआ।
जी
तो वहीं पर कुछ
जी अमरेंद्र, लेकिन मैं यह जानना चाहता हूं कि हादसे में पांच पुलिसकर्मी घायल हुए, उनकी अभी हालात क्या और वो ग्यारह लोगों की और घायल होने की खबर है, क्या वो आम नागरिक थे?
जैसे कि जानकारी आ रही है कि सिक्योरिटी वाहन में मौजूद जो पुलिसकर्मी थे उनको भी चोटें आई हैं और उसके अलावा सड़क पर अपने वाहनों में या सड़क पर अपने वाहनों में जा रहे ग्यारह अन्य लोग हैं जिनको जो कि चोटें लगी हैं, जो कि घायल हुए हैं और इन सभी घायलों को अलग अलग अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। मुख्यमंत्री की फ्लीट थी ये, लेकिन सड़क हादसे का फ्लीट से कोई लेना देना नहीं बताया गया है।
जी
कहा जा रहा है कि ये जो हादसा हुआ है ये मरी माता मंदिर पर कुत्ते को बचाने के कारण ये हादसा हुआ है। फिलहाल जिला पुलिस और एंटी डेमो की गाड़ियां फ्लीट के आगे चलती रहती हैं और उन्हीं गाड़ियों से हादसा हुआ है और सभी घायलों को अच्छे इलाज के लिए मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए हैं और सभी को अस्पतालों में भर्ती कराया गया है।
जी जी बहुत बहुत धन्यवाद अमरेंद्र हमारे साथ जुड़ने के लिए और ज्यादा जानकारी देने के लिए। पेपर लीक के कारण यू पी पुलिस परीक्षा रद्द होने पर समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव का भी बयान सामने आया। अखिलेश यादव ने योगी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि राज्य सरकार का रोजगार देने का कोई इरादा नहीं है। अगर सरकार ने सख्त कार्रवाई की होती तो पेपर लीक की ऐसी कोई घटना नहीं होती।
सरकार की नीयत नहीं थी नौकरी देने की, और सरकार अगर चाहती होती नौकरी देने की, सरकार की अगर नीयत साफ होती तो जिस समय पहला पेपर लीक हुआ था उसी समय सरकार सख्ती से कार्रवाई करती और उसका परिणाम ये होता कि किसी भी परीक्षा का पेपर लीक नहीं होता। और आज केवल पुलिस भर्ती के पेपर लीक के आरोप नहीं हैं, बल्कि आर ओ ए आर ओ की जो भर्ती हुई उसमें भी बड़े पैमाने पे छात्र नौजवान धरना दे करके बैठे हैं लोक सेवा आयोग के सामने। वो अपना पर्चा कैंसिल कराना चाहते हैं, री एग्जाम कराना चाहते हैं। आप सोचिए, सरकार जो दावा कर रही थी कि परीक्षा परीक्षा बिल्कुल सुरक्षित होगी।
समाज कल्याण यू पी मंत्री असीम अरुण और राज्य मंत्री समाज कल्याण विभाग संजीव गौड़ ने विकासखंड में चौपाल लगाया। इस दौरान उन्होंने ग्रामीणों की समस्याओं को सुना, जहां ग्रामीणों ने मोबाइल नेटवर्क की समस्याओं को सामने रखा, जिसको लेकर मंत्री ने कहा कि मोबाइल नेटवर्क की समस्या के निस्तारण के लिए कार्रवाई की जाएगी। चौपाल को संबोधित करते हुए कहा कि केंद्र और प्रदेश सरकार द्वारा यह पूरी योजना चलाई जा रही है। लाभार्थी योजनाओं के प्रचार प्रसार और ग्राम पंचायतों में योजनाओं के क्रियान्वयन की स्थिति के संबंध में लोगों को जागरूक कर विभिन्न योजनाओं के बारे में जानकारी दी जाए। इस दौरान जन चौपाल में विभागीय योजनाओं के प्रचार प्रसार और विभागीय योजनाओं से ग्राम पंचायतों को संतृप्त किए जाने की कार्रवाई सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए।
खबर बहराइच से, जहां सपा प्रमुख अखिलेश यादव का बड़ा बयान सामने आया, जहां उन्होंने कहा है कि पुलिस भर्ती परीक्षा रद्द किए जाने के मामले पर सरकार के ऊपर करारा वार किया है। अखिलेश यादव ने साफ तौर पर कहा कि सरकार की नीयत ही नहीं थी नौकरी देने की, ऐसे में सरकार की लापरवाही से पेपर लीक हुआ है। सरकार की अगर नीयत साफ होती तो जिस समय पहले पेपर लीक हुआ था सरकार उस समय कार्रवाई करती। इससे करोड़ों परिवार प्रभावित हुए हैं।
खड़ा हुआ है उनके सामने अपना हक मांगने के लिए। जो लोग नारा देते थे कि जय किसान, जय जवान, जय विज्ञान, किसान दुखी है, आंदोलन कर रहा है अपनी आय बढ़ाने के लिए, नौजवान नौकरी नहीं पा रहा है, अगर पेपर लिख रहा भी है तो उसका लीक हो जा रहा है, उसको लड़ना पड़ रहा है अपने भविष्य को बेहतर बनाने के लिए। और विज्ञान की बात तो केवल इतनी है कि व्हाट्सएप से लोगों को कितना गुमराह कर दें, सोशल मीडिया से कितना गुमराह कर दें, इतना ही इनका विज्ञान है, इससे आगे विज्ञान इनके पास नहीं है।
अगली खबर सोनभद्र से है, जहां आयुष और खाद्य सुरक्षा मंत्री डॉक्टर दयाशंकर मिश्र वाराणसी चलकर सोनभद्र पहुंचे। वहीं रॉबर्ट्सगंज में लोकसभा चुनाव कार्यालय का उद्घाटन किया। वहीं उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहा है, गठबंधन टूटता जा रहा है। कांग्रेस पार्टी का हर एक चुनाव में नई यात्रा चलती रहती है।
कार्यकारिणी हुई थी दिल्ली में, देश के सारे नेता, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने कहा, एक प्रश्न पूछा सारे लोगों से कि क्या आ, किसी लोकसभा में प्रत्याशी घोषित हुआ? तो किसी ने कहा कि नहीं। उन्होंने कहा कि नहीं हो चुका है, कमल हमारा प्रत्याशी है और पार्टी की जो रणनीति है चुनाव को लेके, हमारी सारी संगठन की तैयारियां हो चुकी हैं। प्रत्येक लोकसभा का अपना एक कार्यालय हम लोग का खुलना था, उसी कड़ी में आज सोनभद्र में रॉबर्ट्सगंज में आज हमारा ये कार्यालय।
किसानों के विरोध प्रदर्शन को लेकर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी किसानों की पार्टी है, हम उनकी मांग के साथ खड़े हैं। किसान भाइयों के मान सम्मान और अधिकारों की बात आएगी तो हम पहले भी हैं और आगे भी हम किसान भाइयों के साथ खड़े रहेंगे।
अपना हक मांगने के लिए जो लोग नारा देते थे कि जय किसान, जय जवान, जय विज्ञान, किसान दुखी है, आंदोलन कर रहा है अपनी आय बढ़ाने के लिए, नौजवान नौकरी नहीं पा रहा है, अगर पेपर लिख रहा भी है तो उसका लीक हो जा रहा है, उसको लड़ना पड़ रहा है अपने भविष्य को बेहतर बनाने के लिए। और विज्ञान की बात तो केवल इतनी है कि व्हाट्सएप से लोगों को कितना गुमराह कर दें, सोशल मीडिया से कितना गुमराह कर दें, इतना ही इनका विज्ञान है, इससे आगे विज्ञान इनके पास नहीं है।
यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई है। वहीं इस परीक्षा को अगले छह महीने के अंदर दोबारा आयोजित की जाएगी। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय ने पुलिस भर्ती परीक्षा को लेकर पलटवार किया। उन्होंने कहा कि यूपी में जितनी भी परीक्षाएं हुई हैं, पेपर लीक हुए हैं, ऐसा क्यों हुआ, इसकी जांच कराकर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। यही नहीं, युवा नशे की राह पर जा रहे हैं। यह राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का प्रभाव है, जिससे पुलिस भर्ती परीक्षा रद्द करनी पड़ी है। तो उत्तर प्रदेश कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने बयान दिया। उन्होंने पेपर लीक को कहा कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के प्रभाव से पुलिस भर्ती परीक्षाएं रद्द हुई है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि आज युवा आज नशे के दायरे में बढ़ रहे हैं और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगर इस परीक्षा को छह महीने के अंदर करवाया जाए, नहीं तो फिर इसके लिए भी आंदोलन करना पड़ेगा। यूपी में जितनी परीक्षाएं हुई सभी में पेपर लीक हुए हैं, ऐसा अजय राय का कहना है। अगली खबर अमेठी से है, जहां केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने सिंहपुर ब्लॉक में सैन संवाद यात्रा किया। इस दौरान उन्होंने लोगों की समस्याओं को सुना और बुजुर्गों को सुना और अन्य लोगों से बातचीत भी की। तो अमेठी दौरे पर है केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी, सैन संवाद यात्रा में पहुंची और इस दौरान उन्होंने लोगों से बातचीत की, उनकी समस्याओं को जाना। आपको बता दें, लगातार स्मृति ईरानी अपने संसदीय क्षेत्र अमेठी का दौरा कर रही है। तो अपने संसदीय क्षेत्र अमेठी पहुंची हैं केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी। आपको बता दें, लोकसभा चुनाव को लेकर लगातार तैयारियों में जुटी हुई हैं और प्रतिदिन लोगों से बातचीत कर उनकी समस्याओं को सुनकर चौपाल लगाकर लोगों से मुखातिब हो रही हैं, लोगों से बातचीत कर रही हैं और साथ ही अपने संसदीय क्षेत्र में किसी भी प्रकार से किसी को दिक्कत न हो इसका जायजा ले रही हैं। और साथ ही बता दें कि अपने किए गए पांच साल के कामों को जनता के बीच लेकर जा रही हैं, उनसे लोकसभा चुनाव में वोट करने की अपील कर रही हैं। कल सैन्य संवाद यात्रा में पहुंची स्मृति ईरानी, इस दौरान उन्होंने बुजुर्गों से, महिलाओं से और अन्य लोगों से मुलाकात की, बातचीत की और उनकी समस्याओं को सुना और जाना। अच्छी फसल के लिए सिंचाई सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। खेतों की सिंचाई के लिए भूजल का ज्यादा दोहन किया जा रहा है। इस समस्या से निजात पाने के लिए सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है। यूपी सरकार ने फ्लड इरिगेशन को माइक्रो इरिगेशन में बदलने की योजना चला रही है। राजधानी लखनऊ में आज माइक्रो इरिगेशन पर एक कार्यशाला का आयोजन किया गया।
डायनामिक डी एम की पहचान रखने वाले, जिनके ऊपर डायनामिक डी एम जैसी बुक लिखी गई है, आई ए एस हीरालाल हमारे साथ हैं। आज उन्होंने यहाँ command area development through micro irrigation एक कार्यशाला आयोजित की। ढेर सारे अधिकारियों ने और समाज के भला चाहने वाले अन्य समाज सेवियों ने इसमें भाग लिया। बात करते हैं उनसे। डॉक्टर साहब, ये क्या कुछ है, जनता को इसका लाभ कैसे मिल सकता है, खासकर कृषकों को और कृषि को?
हाँ, देखिए, ऐसा है कि सभी लोग चाहते हैं कि कम पानी में ज़्यादा सिंचाई हो और ज़्यादा उसी कम सिंचाई से ज़्यादा फसल हो, ज़्यादा कमाई हो। तो आप देख रहे होंगे टैगलाइन यही है कि कम पानी में अधिक सिंचाई, अधिक फसल और अधिक कमाई। तो ये जो काम करते हैं इस मुद्दे पर वो बहुत सारे लोग हैं। इसमें शारदा कमांड का लोग काम करते हैं, सिंचाई विभाग, भारत सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार, हमारे फील्ड के अधिकारी, और इसमें बहुत सारे माइक्रो इरिगेशन कंपनीज हैं, बहुत सारे फाउंडेशन हैं, बहुत सारे सी एस आर हैं, ग्राम प्रधान हैं, किसान हैं। इन सबको यहाँ बुलाया गया है जिससे कि हम लोग एक दूसरे के पास जो भी ज्ञान है उसको हम साझा करें और ये जो फ्लड इरिगेशन है इसको माइक्रो इरिगेशन में कन्वर्ट करें। तो उससे क्या होगा, कम सिंचाई में अधिक, कम पानी में अधिक सिंचाई होगी और फसल ज्यादा होगा, कमाई ज्यादा होगी।
<clears throat> अच्छा, बुंदेलखंड में रहे हैं, डी एम रहे हैं बांदा से, वहाँ पर पानी की कमी है, लोगों को ज़्यादा मुश्किल होती, तो क्या आज ये जो कार्यशाला या जो मिशन अभी आप लेके आगे बढ़ रहे हैं, तो क्या उस दौरान कुछ अनुभव ऐसे हुए हैं जो आज इस रूप में परिवर्तित होकर जनता को लाभ पहुंचाने के लिए सामने आ रहे हैं?
नहीं, देखिए, ऐसा है ना कि इधर पाँच छह साल में माइक्रो इरिगेशन पे जोर भी बढ़ा है, क्योंकि जैसे जैसे हम बढ़ रहे हैं पानी की समस्या बढ़ रही है, तो जब पानी की समस्या बढ़ रही है तो समाधान भी ढूंढ के उसको लागू करना पड़ेगा। और ये कम पानी में अधिक सिंचाई भारत सरकार की स्कीम है ही है, ठीक है। तो <clears throat> ये जो स्कीम है कि कम पानी में ड्रिप, जिसको कहते हैं ड्रिप इरिगेशन, इस पर आज के डेट में जोर है, ठीक है, और ये जरूरत भी है, दोनों बातें हैं।
वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार भी खबरें लगातार जारी है।